नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है इश्पर से सिनहा और आप देख रहे हैं व्लॉगर इश्पर शीटिफ चैनल आपको बता दें कल हमने आपको अपडेट दिया था आपको हमने जांकारी दी थी मैलानी से गोरकपुर के बीच संचालित की जाने वाली 05009-05010 गुमती नगर स्पेशल कल यानि 26 अगस्त को पूरतार रद कर दी गई थी कारड साफ था गोरकपुर से पहले पेपे गंज और मनी राम के बीच ट्रैक पर बारिश की चलते पानी जादा आ गया था जिसके चलते जो संचालन है वो नहीं हो पा रहा था दोस्तो आज 26 तारिक के बाद आज समय है 27 अगस्त का आज क्या कारण है क्या आज गाड़ी चलेगी गोरकपुर से मैलानी के लिए क्या मैलानी से गोरकपुर के लिए आज ट्रेन जाएगी इस पर आपको हम जांकारी दे देते हैं जो करेंट की फिलाल खबर निकल कर सामने हैं आपको बता दें कल यानि 26 अगस्त को रात में करीब 8.30 के आसपास में गोंतिनगर एक्सप्रस का जो रेक मैलानी में खड़ा हुआ था क्योंकि कल तो ट्रेंग कैंसल थी कल जो रेक मैलानी में खड़ा हुआ था उस रेक को बुला लिया गया था सीता पुर की दिशा मे रात में करीब 8.30 के आसपास में लखीमपुर को पार करता हुआ वह रेक गया था वहीं दूसरी और दोस्ता को बता दें आज यानि की दोपहर के समय 27 सगस्त को फिर एक बार जो रेक कल मैलानी से सीतापुर की दिशा में गया था गोंतिनगर एक्सप्रस का खाली रेक वही आज वापस मैलानी जंक्षन पहुचा दिया गया है आप सामने वीडियो में देख सकते हैं लखीमपुर को पार करता हुआ मैलानी जंक्षन के दिशा में जाता हुआ इसके बाद मैंने जो सूचना प्राप्त की है हमें जो ऑफिशली सूचना प्राप्त हो पा रही है उनक पचास-दस मैलानी गोरकपुर स्पेशल अपने निर्धारिस समय से मैलानी जंक्षन से रवाना होगी गोरकपुर की दिशा में तो यह अच्छी खबर भी मान सकते हैं कि फिर एक बार रेल्सन चलन शुरू हो रहा और ज्यादा समय के लिए टैला नहीं एक दिन का ही समय लग ऐसी उमीदे आप कर सकते हैं कि गोरकपुर से भी आज रात में 10 बच कर 20 मिनट पर 05009 गोरकपुर मैलानी स्पेशल मैलानी के लिए चल सकती है दोस्तों उमीदे आपको आज ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी जांकारी पसंद आई होगी जांकारी को शेर करें वीडियो को शेर करें लाइक करें आपके प्रतिक्रिया क्या है आपकी राय क्या है कमेंट में जरूर बताएं मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत ज हम आपके मंगल जीवन की कामना करते हैं धन्यवाद